14-45 साल के उमर का टीका करना काम शुरू हुआ तो उस समय तो किंद्र से तैव हुआ था कि हर राज सरकार को यख खरिजना पड़ेगा, किंद्र सरकार टीका का इंतजाम सब जगह से करवा रही है और राज उसको लेते, तो यह जो हम लोगों का शुरू हुआ त हम लोगों न प्रणा शुरू कर दिया और उसके बाद यह तो बहुत ही बधाई के पात्र है आदर निये प्रधान मंत्री जी उन्होंने फिर निर्ने लिया कि नहीं अब केंद्र सरकार ही 18 साथ से उपर वाले के भी टीका करन के लिए टीका का इंतिजाम करेगी तो अब तो केंद्र सरकार से टीका मिल जाएगा और टीका करन किया जाएगा लेकिन इसके पहले भी हम लोगों ने जो भी पैसा लगा उसको लगा करके सब तरह से हम लोगों ने जो करने की कोशिस की है कि उसके माध्यम से 18 से 44 आयू वर्क के लगवक 38,10,826 लोगों को वैक्सिन का प्रथम डोज और 57,549 लोगों को दूसरा डोज भी दिया जा चुका है इस तरह से कोशिस की गई और अब तो पूरे तोर पर सारा सब कुछ टीका केंदर सरकार से उपलब्द हो जाएगा और पहले से मिल रहा था चाहे वो हिल्थ केर वर्कर के लिए हो चाहे फ्रेंट लाइन वर्कर्स के ल सब के लिए ठीका केंदर सरकार ने उपलब्द कराया है सब कुछ किया गया और अफिर 18 साल से उपर वाले के लिए किया गया तो हम लोग तो काम कर रहे हैं और जब से आधर निये प्रधान मंत्री जी ने इसकी भुसना कर दी और यह बता दिया और 21 अक्टूबर की बात आ पर च्छा महीने के अंदर च्छा करोड लोगों का जरूर ठीका करन कराएं और जान लिए ठीका करन को एक ही डोज नहीं होता है डबुल डोज होता है यानि इसको ध्यान में रख करके इस पर विचार करके कई बार स्वास्तवाग ने बैठा की विसे सग्यों की रायली हम स की सुरुवात हो गई है अब पूरे तोर पर हम लोग लोगों को तो करेंगे ही और आज भी अभी तक आप देख लिए कि बिहार में कुल मिला करके एक करोड सोलह लाग च्यालीस जार एक सोनीस लोगों का पहला डोज और बाइस लाग पांच जार चार्सो चालीस लोगों क का टीका करने का काम सुरू हुआ तो समय तो कि अंदर से तैव हुआ था कि हर राज्य सरकार को यह खरीबना पड़ेगा कि अंदर सरकार टीका का इंतजाम बास सब जगह से करवा रही है